जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel astro आज में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं कुंभ राशि के वार्षिक राशिफल साल 2023 कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, कैसी रहेगी उनके स्वास्थ्य की स्थिति, उनके धन की स्थिति, उनके व्यापार की, उनके दाम्पत्य की, उनके प्रेम की, उनकी संतान की, उनकी छोटी संतान की, उनकी बड़ी संतान की, उनके लव कपल के बारे में, पति पत्नी के बारे में, स्टूडेंट के बारे में, सब कुछ इस कार्यक्रम में आपको डिटेल से समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो कुंभ राशि का देखा जाए तो वार्षिक कुंडली के अनुसार शनि जो है साल 2023 में बारहवें स्थान में विराजमान है, यानी कि कुछ शुभ रिजल्ट देंगे और कुछ अशुभ रिजल्ट देंगे। देखा जाए तो जो साल की शुरुआत होगी किसी बड़ी खुशखबरी से आपको साल की शुरुआत नजर आएगी। और साल 2023 के अंदर देखा जाए विदेश यात्रा के योग भी आपके बनते हैं, यानी विदेश का टूर एंड ट्रैवल आपका बन रहा है। साल 2023 में आप अपने लुक में बदलाव करने वाले हैं, कुछ लोग मूछें लगाने वाले हैं, कुछ हटाने वाले हैं, कुछ कलर करने वाले हैं, कुछ कलर हटाने वाले हैं, कुछ लोग मोटे से पतले हो जाने वाले हैं, कुछ लोग पतले से मोटे हो जाने वाले हैं, यानी लुक में बदलाव आएगा क्योंकि शनि बारहवें में है। पर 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 क्योंकि शनि बारहवें में अप्रैल, जून, अक्टूबर और नवंबर का महीना, दोबारा बोल देता हूं, अप्रैल, जून, अक्टूबर और नवंबर का महीना खासा टेंशन वाला रहेगा, लिटिगेशन वाला रहेगा, स्वास्थ्य की दृष्टि से भी अच्छा नहीं है ये चार महीने। तो ये चार महीने को छोड़ के देखा जाए तो आठ महीने वेल एंड गुड है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की धन की स्थिति, फाइनेंस कैसा रहेगा। तो वर्षेश कुंडली के अनुसार हंस योग साल 2023 में कुंभ राशि वालों का बन रहा है और हंस योग बहुत अच्छा होता है। तो साल 2023 में कुंभ राशि वालों का भाग्योदय कारक वर्ष रहेगा, यानी यहां पर आपको लकी फॉर्च्यून जिसे कहा जाता है या व्हील ऑफ फॉर्च्यून कहा जाता है, यानी कि भाग्योदय कारक वर्ष ये रहने वाला है। धन कई गुना वृद्धि करने वाला ये साल रहेगा। साथ ही साथ जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो भी आपको बड़ा फायदा देगी, चाहे प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट है, चाहे ज़मीन में इन्वेस्टमेंट है, उससे आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। साथ ही साथ सरकारी योजनाओं से भी आपको बड़ा लाभ मिल सकता है। तो आपके शहर में कोई भी प्लॉट की स्कीम सरकारी निकल रही है या इंडस्ट्री की स्कीम सरकारी निकल रही है तो आपको भरना जरूर है, क्योंकि इससे आपको फायदा निकल सकता है। कुल कुल मिला के किस्मत बहुत अच्छा साथ आपका साल 2023 में देने वाली है। अब बात कर लेते हैं परिवार भाव की। तो परिवार भाव में मालव्य योग बन रहा है, तो साल 2023 में कुंभ राशि वाले जातक और जातिकाओं का वाहन का योग बन रहा है, जिनके पास वाहन है वो बड़ा वाहन लेंगे। साथ ही साथ निर्माण का भी योग बन रहा है, यानी कुछ ना कुछ तो आप निर्माण कराने वाले हैं। साथ ही साथ परिवार के किसी सदस्य का करियर में अच्छा होगा या उनका शादी या संतान का काम हो जाएगा, यानी यहाँ से भी आपको खुशखबरी प्राप्त होगी क्योंकि वर्षेश कुंडली में मालव्य योग बन रहा है। बस देखा जाए तो जनवरी का महीना और फरवरी का महीना थोड़ा देखा जाए तो परिवार के सदस्यों के लिए कष्टकारी रहेगा, उनको हेल्थ के इशू, करियर में इशू रह सकते हैं। यानी जनवरी और फरवरी परिवार के फैमिली मेंबर के लिए बहुत अच्छे नहीं है, बाकी 10 महीने तो बहुत ही अच्छे हैं। इसी प्रकार से अब बात करते हैं कुंभ राशि वाले उन लोगों की जिनकी संतान है, जो कुंवारे हैं, वो इस मैटर को, इस टॉपिक को स्किप कर सकते हैं। तो संतान के बारे में बात करें, जिनकी छोटी और बड़ी संतान है, उनका साल 2023 के अंदर बुध आदित्य योग वर्षेश कुंडली में बन रहा है, यानी कि छोटी हो या बड़ी संतान हो, उनके लिए साल 2023 करियर के रूप में, नेचर के रूप में वंडरफुल सर्वश्रेष्ठ साल रहेगा। साल 2023 में संतान को कोई मेडल अवार्ड जी मिल सकता है, कोई सम्मान मिल सकता है, एप्रिसिएशन मिल सकता है। संतान का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन साल 2023 में आपको देखने को मिलेगा, करियर में भी, खेल के अंदर भी, या फिर आपको नौकरी के अंदर भी। साल 2023 में अगर देखा जाए तो बड़ी संतान को करियर में अचानक लाभ मिलेगा, बड़े ऑफर उनको आने लगेंगे और वो ले भी लेंगे, यानी कि करियर में एकदम से उछाल साल 2023 में मिलेगा। साल 2023 में बड़ी संतान को सरकारी काम भी मिल सकता है, लेकिन करत करत अभ्यास के जड़मती हो सुजान। यहाँ पर आपको बड़ी, आपकी संतान को गवर्नमेंट के लिए प्रयास करना है, वहाँ अप्लाई करेंगे तभी आपको बड़ी सरकारी नौकरी के या सरकारी लाभ आपको मिलेगा। तो कुल मिला के आपकी बड़ी संतान के साल 2023 में सरकारी नौकरी या सरकार से संबंधित कोई ना कोई रिलीफ आपकी बड़ी संतान को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टूडेंट के लिए। तो कुंभ राशि वाले जो भी स्टूडेंट हैं उनसे पहले मैं एक चर्चा कर लेता हूं। क्या बहुत से कुंभ राशि वाले ये कहते हैं कि गुरुजी हम तो ती, दो तीन साल से राशिफल सुन ही रहे हैं, वार्षिक राशिफल, लेकिन जो भी ज्योतिषी लोग बताते हैं, यूट्यूब में बनाते हैं, टीवी में बताते हैं। आप बात करते हैं विद्यार्थियों की, तो विद्यार्थियों से पहले मैं चर्चा कर लेता हूं। साल 2023 जैसा कि नया साल आ रहा है, ऐसे में कुंभ राशि वाले जातक और जातिकाओं में बड़ी कहते हैं कि इच्छा जागृत हो जाती है कि अगला साल मेरा कैसा होगा। और बहुत से कुंभ राशि वाले कमेंट में मित्रों ये भी लिखते हैं कि गुरुजी हर साल हम जो है या हर महीने जो मासिक राशिफल आप देते हैं या और भी ज्योतिषी देते हैं या टीवी चैनल पे आता है, वो जो बताते हैं उसका तो हमारा कुछ होता ही नहीं है, उल्टा होता है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपको इसका मतलब मालूम ही नहीं है कि आपकी कुंभ राशि है, आप तुक्के में मान के बैठे हैं कि आपकी कुंभ राशि है। क्यों? क्योंकि आपका नाम सास है तो आपने मान लिया आपकी कुंभ राशि है।
आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी राशि कुंभ है? इसके लिए मैंने दूसरी वीडियो भी बनाई है जो फेसबुक में भी डिस्क्रिप्शन में है और यूट्यूब में भी कुंभ राशि की वीडियो डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में है। आप उसको थोड़ा सा मेहनत करें, उस वीडियो को पूरा देखें। उसके अंदर मैंने आठ नौ करेक्टरिस्टिक जीवन में घटित हुई घटनाएँ बताई हैं, आपके गुण और अवगुण बताए हैं। अगर वो आपके मैच होते हैं सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा तो मान के चलिए आपकी कुंभ राशि है। जो मैं ये राशिफल बता रहा हूँ ये आप पे अप्लीकेबल होगा, क्योंकि बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होती है, होती उनकी मकर राशि है जब वो कुंडली दिखाने या टेलीफोनिक मेरे से दिखाते हैं तो होती उनकी मकर राशि है या धनु राशि, मान के बैठ जाते हैं वो कुंभ राशि। और ऐसे में क्या होता है, वो ज्योतिष पे अविश्वास कर लेते हैं। वो कहते हैं ज्योतिष कुछ नहीं होती, क्योंकि ये गुरुजी ने तो पिछले साल बताया था धन लाभ होगा, मुझे तो नुकसान हो गया। आपको अपनी राशि ही नहीं पता महाराज। तो ऐसे में आपको क्या करना है याद रखिएगा कि मैंने ये वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, उसको देखें और उससे आपको ये नॉलेज होगा कि आपके जीवन में क्या घटनाएँ हुई है, उसमें सब लिखा हुआ है। आप उसको देखें, तब पर आपको आपको पता चलेगा कि आपकी कुंभ राशि है या नहीं है। अगर आपकी घटनाएँ मैच नहीं हो रही तो आगे पीछे वाली देख लें, जो मैच हो वही आपकी राशि है। और उसको जब आप देखेंगे तब आपको लगेगा, जब आप उसके बाद राशिफल देखेंगे तो आप पे ये राशिफल सटीक होगा। चलिए अब विद्यार्थियों के बारे में बात कर लेते हैं। तो साल 2023 में देखा जाए विद्यार्थी वर्ग के लिए जो स्टूडेंट है उनके लिए सर्वश्रेष्ठ साल है। ये साल चूक गए ना, पता नहीं अगला साल ऐसा आएगा नहीं आएगा। ये साल सर्वश्रेष्ठ है विद्या के लिए, करियर के लिए और प्रतियोगिता परीक्षा के लिए, खेल के लिए बड़ा लाभकारी ये वर्ष रहेगा। आप अपने आप को झोंक दें, मेहनत करें, सारी दुविधाएँ if and but त्याग के सबसे ज़्यादा 2023 में मेहनत करें, बहुत अच्छा प्रतिफल मिलेगा, इससे बढ़िया साल नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं जो उनकी जो कुंभ राशि वाले नौकरी करते हैं, करियर के लिए ललायत है, तो उनका साल 2023 कैसा रहने वाला है। तो वर्षेश कुंडली के अनुसार साल 2023 में ग्रहण योग बन रहा है, यानी चार महीने तो कष्टकारी रहने वाले हैं, बाकी आठ महीने बहुत अच्छे रहेंगे। यानी साल 2023 में नौकरी पक्ष वालों के लिए देखा जाए तो वैसे तो आठ महीने अच्छे रहेंगे, लेकिन ग्रहण होने से गलत काम यदि आप ऑफिस में करते हैं या अपने पद का दुरुपयोग आप करते हैं तो आप फंस सकते हैं बुरी तरह से। आप, आपको सस्पेंड भी होना पड़ेगा, आपके ऊपर लांछन भी लगेगा, आपके ऊपर लिटिगेशन भी होगा, आपको छोड़ा नहीं जाएगा अगर आपने पद का गलत काम किया या पद का दुरुपयोग किया। तो ये थोड़ा सावधानी रखें क्योंकि ग्रहण योग बन रहा है, वरना नौकरी पक्ष अच्छा है। खासकर जनवरी, अप्रैल, जून और अक्टूबर, ये जो महीने हैं मानसिक प्रेशर वाले हैं, इसमें प्रेशर अधिक रहेगा लेकिन काम अच्छा रहेगा। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो नौकरी पक्ष वालों के लिए मैं बात कहना चाहता हूँ, यदि आप कोई गलत काम नहीं करते, अपने पद का दुरुपयोग नहीं करते, तो ये साल बहुत बढ़िया है आपके लिए, यानी कि आपके लिए बहुत ही अच्छा है। और अगर आपने ऐसा ऐसा करते हैं, मेरी बात को लाइटली लेते हैं, तो उसके बाद जो कष्ट होगा, चाहे आप तंत्र कर ले, चाहे मंत्र कर ले, चाहे कोई भी प्रयोग कर ले, फिर वो कष्ट दूर नहीं होगा, वो घटना घटित होकर ही होगा। आप बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन के लिए देखा जाए तो वर्षेश कुंडली के अनुसार बुध आदित्य योग बन रहा है, यानी साल 2023 आपके दाम्पत्य जीवन के लिए सर्वश्रेष्ठ साल है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लव कपल यानी पति पत्नी के बारे में। तो साल 2023 में जो आपका पार्टनर है उनको सरकारी काम से कुछ मुनाफा होगा या सरकारी नौकरी उनकी लग सकती है या सरकार से संबंधित उनका कोई काम बन सकता है, यानी नौकरी और करियर के लिए आपके पार्टनर के लिए साल 2023 वंडरफुल साल है। साल 2023 के अंदर आपके पार्टनर का पद और प्रमोशन के भी अच्छे योग बनते हैं। तो कुल मिला के साल 2023 आपके रिलेशन के लिए भी अच्छा है और आपके पार्टनर के करियर के लिए तो बहुत ही अच्छा साल है। अब बात कर लेते हैं पति और पत्नी के बारे में। तो पति और पत्नी के लिए बात करें तो जो आपका पार्टनर है उनके पद प्रमोशन के योग नजर आ रहे हैं या फिर उनके नए काम की शुरुआत होने के का योग बनता है, क्योंकि बुधादित्य योग कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को इन्वॉल्व करवाएगा। साथ ही साथ देखा जाए तो आपके पार्टनर का साल 2023 में प्रॉपर्टी का योग बनता है या भूमि से संबंधित क्रय विक्रय में आपके पार्टनर को जबरदस्त धन का लाभ होगा। साथ ही साथ पार्टनर से रिलेशन और मनमुटाव दूर होंगे, रिलेशन काफी अच्छा हो जाने वाला है। तो पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका दोनों के लिए बहुत लाभकारी रहेगा साल 2023। अब बात करते हैं कुंभ राशि वाले व्यापारियों की, जो अपना व्यापार करते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, दुकान चलाते हैं, उनके लिए साल 2023 कैसा रहेगा इसके बारे में चर्चा करते कर लेते हैं। साल 2023 में आ, देखा जाए तो व्यापार के अंदर कई प्रकार की टेंशन भी होगी और कई प्रकार के आपको लाभ भी मिलेंगे, यानी दोनों ही रिजल्ट मिलेंगे। टेंशन में भी बहुत रहेंगे लेकिन लाभ भी मिलेगा। पहले पहले हम बात कर लेते हैं लाभ की। तो देखा जाए तो आ, साल 2023 में आपके काम में बहुत अच्छी बढ़ोतरी होगी, व्यापार में बहुत अच्छी बढ़ोतरी होगी, व्यापार स्थल के रेनोवेशन के योग भी आपके बना बन रहे हैं या फिर निर्माण के योग भी बनते हैं। साथ ही साथ आ, देखा जाए तो आ, साल 2023 में तीन महीने व्यापारियों के लिए या अपने काम वालों के लिए खराब हैं। वो महीने हैं जनवरी, फरवरी और अगस्त। इसमें आपके काम में परेशानी रहेगी, अचानक स्थान परिवर्तन के योग भी नजर आ रहा है, काम थोड़ा मंदा होगा, बिजली या मशीन पे आपके खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे या खराबी के कारण काम डिले हो सकता है। तो कुल मिला के ये तीन महीने थोड़ा टेंशन वाले रहेंगे, बाकी जो नौ महीने उसमें काम में बढ़ोतरी ही होगी। साल 2023 व्यापारियों को बहुत कुछ देके जाने वाला है। तो कुल मिला के अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये साल अच्छा है, बस तीन महीने थोड़ा टेंशन रहने वाली है। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, जय माता दी।